चैनल Hindi Gk Tricks पर आज के इस वीडियो में हम कंटिन्यू करने वाले हैं जो हमारी आज science की जो वन लाइनर की सीरीज चल रही है फिफ्टी क्वेश्चंस की, इसका चौथा पार्ट ये होने वाला है, यानी कि पहले के तीन पार्ट ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप वीडियोस वाले सेक्शन में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए करते हैं शुरू। सबसे पहला प्रश्न है, हाइड्रोजन की खोज किसके द्वारा की गई थी? ये की गई थी कैवेंडिश के द्वारा। ध्यान रखना है, हाइड्रोजन की खोज कैवेंडिश के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट है, एक जूल में कितनी कैलोरी होती है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एक जूल में होती है zero point two three eight calorie, यानी कि आपको जीरो पॉइंट टू फोर भी देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि इसका राउंडिंग करेंगे आप, है ना, सन्निकटन, तो कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट टू फोर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जल का घनत्व किस ताप पर सर्वाधिक होता है? ये होता है चार डिग्री सेल्सियस पर जल का घनत्व सर्वाधिक, सबसे अधिक। नेक्स्ट है, फैदोमीटर का उपयोग किया जाता है, ये क्या जाता है समुद्र की गहराई मापने में फैदोमीटर का उपयोग। नेक्स्ट है, मेंडल ने किस पौधे पर संकरण प्रयोग किए थे? किए थे गार्डन पी। ध्यान रखना इस पौधे का नाम, गार्डन पी पर अपने संकरण का जो था इन्होंने प्रयोग किया था। नेक्स्ट है, अल्फ्रेड नोबेल ने किसका आविष्कार किया? ये क्या था? डायनामाइट का, अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट का। नेक्स्ट है, भारी जल का अणुभार कितना होता है? ये होता है डी टू ओ और इसका नाम होता है ड्यूटेरियम ऑक्साइड और सूत्र होता है डी टू ओ, है ना, तो कितना होता है? बीस होता है भारी जल का अणुभार। नेक्स्ट है, रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य क्या होता है? तो ये होता है समान ताप बनाना, यानी कि ताप को जो है स्टेबल रखना, यानी जितना भी आपने फिक्स कर दिया है उसका बीस अट्ठारह जितना भी कर दिया है उसको स्टेबल रखना। नेक्स्ट है, आनुवांशिकी के जनक कौन है? तो यह है ग्रेगर जॉन मेंडल, यानी कि ग्रेगर जॉन मेंडल, इन्हें आनुवांशिकी का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट है, रडार के आविष्कारक हैं, तो यह है टेलर एवं यंग, रडार के आविष्कारक। नेक्स्ट है, हाइड्रोजन को वायु में जलाने पर क्या प्राप्त होता है? तो यह होता है जल, क्योंकि हाइड्रोजन को जैसे ही जलाते हैं वायु में ऑक्सीजन से रिएक्शन करता है और क्या बना लेता है? एच टू ओ बना लेता है, यानी कि जल बना लेता है। ठीक है, नेक्स्ट है, सूर्य ऊर्जा का स्रोत होता है, तो ये होता है नाभिकीय संलयन अभिक्रियाएं। ध्यान रखना है, सूर्य की जो ऊर्जा है इसका जो स्रोत है कौन सी अभिक्रियाएं हैं? नाभिकीय संलयन अभिक्रियाएं। नेक्स्ट है, कोशिका का ऊर्जा गृह किसे कहा जाता है? यानी पावर हाउस ऑफ सेल, ये कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। नेक्स्ट है, कार्बन का शुद्ध रूप क्या होता है? तो ये होता है हीरा। कार्बन का जो शुद्धतम रूप होता है क्या होता है? हीरा होता है। नेक्स्ट है, परमाणु बम किस सिद्धांत पर आधारित है? तो यह नाभिकीय विखंडन पर। परमाणु बम किस पर आधारित है? नाभिकीय विखंडन पर। नेक्स्ट है, नाभिक का आकार कितना होता है? यह होता है दस की घात माइनस के पंद्रह मीटर। नाभिक का आकार कितना होता है? दस की घात माइनस पंद्रह मीटर। नेक्स्ट है, कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? तो कोशिका में जो प्रोटीन संश्लेषण होता है ये होता है राइबोसोम में। ध्यान रखना है, कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण राइबोसोम। नेक्स्ट है, विद्युत धारा किससे मापी जाती है? तो विद्युत धारा मापी जाती है एम्पियर से। ध्यान रखना, विद्युत धारा किससे मापी जाती है? एम्पियर। नेक्स्ट है, आग बुझाने के लिए प्रयुक्त गैस होती है तो होती है कार्बन डाइऑक्साइड, यानी इसका जो उपयोग है वो काय के लिए किया जाता है? आग बुझाने के लिए। नेक्स्ट है, फैराडे के नियम संबंधित है, तो ये संबंधित है विद्युत अपघटन से। फैराडे के नियम काय से? और विद्युत अपघटन से संबंधित है। नेक्स्ट है, पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण होता है, तो होता है कोशिका भित्ति। पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण कोशिका भित्ति होती है। नेक्स्ट है, सामान्य शुष्क सेल में और विद्युत अपघट्य होता है तो अमोनियम क्लोराइड, यानी कि इसका सूत्र होता है N H four C L. क्या होता है? N H four C L, है ना, एन एच फोर सी एल होता है ये, एन एच फोर और ये सी एल। तो सामान्य जो शुष्क सेल होते हैं उसमें विद्युत अपघट्य अमोनियम क्लोराइड। नेक्स्ट है, दिया सलाइयों के निर्माण में प्रयुक्त होता है, तो क्या होता है? लाल फास्फोरस, रेड फास्फोरस। नेक्स्ट है, डायोप्टर किसकी इकाई होती है? तो ये होता है लेंस की क्षमता, यानी कि पावर ऑफ लेंस की। नेक्स्ट है, कोशिकाओं को एक निश्चित रूप प्रदान करती है कौन? कोशिका भित्ति। नेक्स्ट है, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो ये होते हैं सात रंग इंद्रधनुष में। नेक्स्ट है, अमोनिया में क्या उपस्थित होता है? तो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, क्योंकि अमोनिया का क्या सूत्र होता है? इसका सूत्र होता है एन एच थ्री और एन फोर नाइट्रोजन होता है, एच फोर यहाँ पर हाइड्रोजन होता है। नेक्स्ट है, डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है ध्वनि से, डॉपलर प्रभाव ध्वनि से। नेक्स्ट है, अवर्णी लवक मुख्यतः पाए जाते हैं, तो ये पाए जाते हैं जड़ों की कोशिकाओं में अवर्णी लवक। नेक्स्ट है, प्रतिध्वनि का कारण है, तो ये होता है ध्वनि का परावर्तन, यानी एक सतह से टकराकर ध्वनि क्या होती है, वापस उसी माध्यम में आ जाती है। नेक्स्ट है, मानव आमाशय में पाए जाने वाला अम्ल है, तो होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, यानी कि एच सी एल। नेक्स्ट है, ध्वनि का प्रभाव मानव में के कान में रहता है, तो ये रहता है एक बटा दस सेकेंड तक, यानी एक सेकेंड के दसवें भाग तक रहता है। नेक्स्ट है, पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारक कौन सा है? तो ये होता है फफूंदी, पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारक। नेक्स्ट है, वस्तुओं को गर्म करने पर उनके अणुओं की चाल यानी गतिज ऊर्जा क्या होती है? बढ़ जाती है। गतिज ऊर्जा बढ़ने के कारण चाल क्या होती है? बढ़ जाती है। नेक्स्ट है, ट्यूबलाइट में भरी जाती है क्या? पारे की वाष्प और आर्गन, यानी जो ट्यूबलाइट्स होती हैं इसमें पारे की भाप होती है और आर्गन होती है। नेक्स्ट है, करनाल वंट बीमारी है ये, तो ये एक बीमारी है गेहूं की। नेक्स्ट है, कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस है, तो ये होती है रेडोन। रेडोन का जो उपयोग है काय के लिए किया जाता है? कैंसर के उपचार के लिए। नेक्स्ट है, पौधों में जल का परिवहन होता है, तो ये होता है जाइलम के द्वारा, पौधों में जल का परिवहन। नेक्स्ट है, जल का शुद्धतम रूप होता है, तो ये होता है वर्षा का जल, जल का शुद्धतम रूप वर्षा का जल। कांच होता है तो क्या होता है? अतिशीतित द्रव, और ये एक लिक्विड होता है क्योंकि धीरे धीरे ये बहता रहता है। अमूमन होता क्या है कि जो पुरानी बिल्डिंग्स होती हैं उनके जो कांच लगे होते हैं वो ऊपर से पतले हो जाते हैं और नीचे से क्या होते हैं वो मोटे होते रहते हैं, क्योंकि कांच नीचे को धीरे धीरे बहता रहता है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है? अतिशीतित द्रव कहा जाता है। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद क्या होता है? तो होता है कार्बोहाइड्रेट। नेक्स्ट है, कपूर को किस विधि द्वारा शुद्ध किया जाता है? ऊर्ध्वपातन के द्वारा। ऊर्ध्वपातन में क्या होता है आ, कि इसमें आ, जो पदार्थ होता है लिक्विड फॉर्म से सीधा ही गैस में बदल जाता है। तो ऐसे पदार्थ जो द्रव अवस्था में आए बिना सीधे ही गैस में परिवर्तित हो जाते हैं, क्या कहलाते हैं? ऊर्ध्वपातज कहलाते हैं, और ये प्रक्रिया ऊर्ध्वपातन कहलाती है। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण की दर सबसे अधिक होती है तो लाल रंग के प्रकाश में, प्रकाश संश्लेषण। नेक्स्ट है, गोबर गैस का मुख्य अवयव है, तो ये होता है मीथेन, गोबर गैस में। प्रकाश संश्लेषण की दर सबसे कम तो ये होती है बैंगनी रंग में, तो सबसे ज़्यादा लाल रंग, सबसे कम बैंगनी रंग में। नेक्स्ट है, प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव क्या होता है? तो ये होता है मीथेन, यानी कि सी एच फोर। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण का प्रथम स्थिर यौगिक क्या है? तो ये होता है ग्लूकोज। नेक्स्ट है, प्राकृतिक गैस और वायु गैस दोनों में कौन सी गैस होती है? तो ये होती है मीथेन, यानी कि C H four, C H four. दही का खट्टापन किसके कारण होता है? तो ये होता है लैक्टिक अम्ल के कारण। किसके कारण होता है? लैक्टिक अम्ल के कारण। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही। पचास क्वेश्चन हमने कंप्लीट किए हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो, उसको लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।